आज मैं लेकर आई हूँ आपके लिए anda curry की रेसिपी। इस anda curry की रेसिपी में आपको ना ही अंडा उबालना है, ना ही फ्राई करना है। मैं आपको बहुत ही सिंपल तरीके से anda curry बनाना सिखाऊंगी। आप इसे ज़रूर ट्राई करें, आप सभी को बहुत ही पसंद आएगा। तो हेलो दोस्तों, मैं हूं सरोज, आप सभी का स्वागत है मेरे चैनल Saroj Ka Kitchen में। तो चलिए आज की रेसिपी स्टार्ट करते हैं। यहाँ मैंने छः कच्चा अंडा लिया है। इस रेसिपी में हमें कच्चा अंडा ही लगेगा, मैंने उबाला नहीं है। आप अपने हिसाब से ले लीजिए, मैंने छः लिया है। दो बड़े साइज़ के टमाटर को मैंने बारीक चॉप किया है। तीन बड़े साइज़ के प्याज को मैंने बारीक चॉप कर लिया है। एक चम्मच मैंने लिया है अदरक लहसुन का ददरा कूट कर बड़ा चम्मच लिया है। बारीक हरा धनिया मैंने लिया है, चॉप कर लिया है इसे। अब चलते हैं गैस की तरफ। सबसे पहले मैंने गैस पे कढ़ाई रखा है, इसमें डालेंगे दो चम्मच ऑयल। ऑयल को अच्छे से हम गर्म होने देंगे। यहीं पे ऐड करेंगे जीरा एक छोटी चम्मच, दो तेज़पत्ता, थोड़ी सी काली मिर्च डाल देंगे, एक दालचीनी का टुकड़ा, एक यहीं पे डालेंगे हम बड़ी इलायची, इसे तोड़ करके ताकि फ्लेवर तेल में आ जाए। भून लेंगे। भूनने के बाद ऐड करेंगे हम अदरक और लहसुन जो मैंने कूट के रखा था, इसे भी थोड़ा हम भूनेंगे ताकि इसका जो कलर है चेंज हो जाए और इसका कच्चापन जो है निकल जाए। ये देखिए अदरक लहसुन जो है भून चुका है। यहीं पर ऐड करेंगे हम अपना प्याज जो मैंने बारीक कट कर रखा था। अब इसे भी हम सॉफ्ट होने तक भूनेंगे। प्याज को हम सॉफ्ट होने तक भूनेंगे, ज़्यादा नहीं भूनना है हमें। ये देखिए प्याज जो है थोड़ा थोड़ा सॉफ्ट हो चुका है, थोड़ी देर और इसे हम भूनेंगे। आप चाहें तो प्याज का पेस्ट भी ले सकते हैं, आपके ऊपर है, मैंने काट के लिया है। ये देखिए प्याज जो है अच्छे से भून चुका है, थोड़ा सॉफ्ट हो चुका है। तो साथ ही में ऐड करेंगे हम टमाटर। यहाँ मैंने टमाटर डाल दिया। इसके साथ ही डालेंगे हम स्वाद के अनुसार नमक, ताकि टमाटर जो है जल्दी सॉफ्ट हो जाए और ज़्यादा टाइम ना लगे। यहाँ पर डाल दिया स्वाद के अनुसार नमक। अब इसे मिला लेंगे और टमाटर को अच्छे से हम गलने देंगे। चला बीच बीच में आप चलाते रहे, छोड़े ना। ये देखिए टमाटर जो है बहुत ही अच्छे से सॉफ्ट हो चुका है। आप टमाटर का पेस्ट भी ले सकते हैं। अब इसमें मसाले ऐड करेंगे। मैं ले रही हूँ आधी चम्मच हल्दी पाउडर, दो चम्मच धनिया पाउडर, आधी चम्मच काली मिर्च पाउडर, आधी चम्मच जीरा पाउडर, साथ ही मैं ले रही हूँ आधी चम्मच लाल मिर्च पाउडर। अपने तीखे के हिसाब से ले लीजिए। थोड़ा सा मैं डालूँगी कश्मीरी लाल मिर्च, ये बिल्कुल ऑप्शनल है, ये सिर्फ कलर के लिए है, आप इसे स्किप कर सकते हैं, नहीं है तो। अब इसे मिला लेंगे हम सारे मसालों को।
थोड़ा सा इसमें हम पानी डाल देंगे जिससे मसाले जले ना, अच्छे से भुन जाएँ। ये मैंने पानी डाल दिया। अब सारे मसालों को अच्छे से हम भुनेंगे लो फ्लेम पे ही। ये देखिए मसाला जो है अच्छे से भून चुका है। अब कलचे की मदद से थोड़ा हम इसे मैश कर लेंगे ताकि अच्छी ग्रेवी बन जाए। यहीं पे ऐड करेंगे हम पानी। यहाँ पर मैंने पानी डाल दिया है। आपको ग्रेवी थोड़ी इसकी गाढ़ी रखनी है क्योंकि इसमें हम अभी कच्चा अंडे डालने वाले हैं, तो ज़्यादा पतली ग्रेवी ना करें। जैसे हमारी ग्रेवी में उबाल आ जाएगा, ये देखिए हमने ग्रेवी को दो मिनट के लिए उबाल लिया है। अब इसमें हम डालेंगे अपना हरी मिर्च, एक चम्मच गरम मसाला मिला लेंगे। मिलाने के बाद इसमें हम अपना अंडा डालेंगे। तो आप चाहें तो हमें डायरेक्ट तोड़ के भी डाल सकते हैं, लेकिन मैं एक कटोरी में निकालूंगी फिर डालूंगी। आपको जो इजी लगे आप करें। यहाँ मैंने अंडा को कटोरी में निकाल लिया है और इसको हम डालेंगे अपने ग्रेवी में आराम से। ऐसे ही बाकी के सारे अंडे को हम डाल लेंगे। एक के ऊपर एक ना डालें आप, साइड में डालते जाए, थोड़ा जगह छोड़ छोड़ के। फ्लेम को लो ही रखेंगे तभी तक। ये मैंने तीसरा अंडा डाल दिया। आप अपने हिसाब से अंडा डाल सकते हैं, लेकिन बस आपको इस बात का ध्यान रखना है कि अंडा जो है आप एक के ऊपर ना रखें, जगह बना बना के डालें। यहाँ मैंने टोटली छः अंडा डाल दिया है। अब इसे ऐसे ही हम छः से सात मिनट पकने देंगे लो फ्लेम पे। आप चाहें तो ढक के भी पका सकते हैं। तो ये देखिए छः से सात मिनट हो चुका है। अंडे जो है बहुत ही अच्छे से सेट हो चुके हैं। ये देखिए यहाँ पर हमारा अंडा करी जो है बन के तैयार हो चुका है। आपने देखा ना कितना इजी है बनाना, खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है। तो आप इसे ज़रूर ट्राई करें। ये भी डाल देंगे हम बारीक कटा हुआ हरा धनिया। गैस को बंद करेंगे और दो मिनट के लिए ऐसे ही छोड़ देंगे। दो मिनट बाद इसे हम सर्व करेंगे। ये देखिए दो से तीन मिनट हो चुका है। हमारा अंडा करी जो है दिखने में कितना अच्छा लग रहा है, आप देख सकते हैं। तो तैयार है। इसे आप गर्मा गर्म सर्व कीजिए। मैंने इसे स्टीम राइस के साथ सर्व किया, आप इसे रोटी के साथ भी सर्व कर सकते हैं, बहुत ही अच्छा लगता है। तो मुझे ये चावल के साथ ज़्यादा अच्छा लगता है। तो तैयार है हमारे यहाँ बहुत ही टेस्टी अंडा करी। आप सभी इसे ज़रूर ट्राई करें, आप सभी को बहुत ही पसंद आएगा। और ट्राई करने के बाद अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें। और अगर ये वीडियो आप फेसबुक और इंस्टाग्राम पे देख रहे हैं तो पेज को फॉलो करें। अगर यूट्यूब पे हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें ऐसे ही रेसिपी देखने के लिए। तो मिलते हैं फिर से एक नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय दोस्तों।